आज हम देखेंगे Brazilian lucky wood. Hello and welcome दोस्तों, क्या हाल है? उम्मीद करता हूँ सभी अच्छे होंगे। मैं मेहताब और आप देख रहे हैं nursery plants info. हाँ जी, आज हम देखेंगे Brazilian lucky wood, जिसका जो है मतलब उसमें आपका कटिंग से ब्रांच आना चालू हो जाता है और उसमें से आपका पानी में, सिर्फ पानी में रखोगे तो फिर भी उसमें ब्रांच आना चालू हो जाता है। बल्ब मतलब बल्ब क्वांटिटी में आपको मिल जाएगा, कहीं से भी, इंडिया का कहीं से भी आप ऑर्डर करते हो तो मिल जाएगा, ठीक है। स्क्रीन पे दिया गया नंबर पे आप कॉल करके मंगवा सकते हो या तो व्हाट्सएप में भी आप मैसेज करके ऑर्डर कर सकते हो, ठीक है। तो आज ये भी देखेंगे कि मतलब उसको लगाना कैसे है और क्या तरीका रहता है उसका लगाने का, ठीक है। और पौधा जैसे लगाने के लिए उसमें मिट्टी चाहिए, पॉट चाहिए, थोड़ा गंदा भी कर लेता है, लेकिन ये चीज़ ये है कि इसमें आपको कोई मतलब स्पेस नहीं देना है, हल्का सा एकदम टेबल पे रख सकते हो, हल्का पानी देना है उसके नीचे, बस छोटा सा एक पॉट में आप लगा के आराम से रख सकते हो और ये आपको फ्रेश, एकदम फ्रेश ऑक्सीजन देगा, ठीक है। और ये आप अगर घर में रखते हो तो पूरा फ्रेश ऑक्सीजन मिलेगा। हालांकि ये सिर्फ अकेला नहीं है, दूसरा प्लांट भी है, जैसे कि लकी बम्बू है पहले से ही छोटा छोटा, लेकिन इसका पत्ता थोड़ा बड़ा है और वो ये फूल देता है, लेकिन लकी बम्बू जो है फूल नहीं देता है, इतना डिफरेंस है, ठीक है। तो आपको ऑल ओवर इंडिया में कहीं से भी आप मंगवाओ मिल जाएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और मैंने एक टुकड़ा लगाया है, तो मैं आपको ये चीज़ दिखाऊंगा कि कैसे आपको लगाना है, ठीक है। अगर आप पहले फर्स्ट टाइम अगर आप लेते हो इस तरह, मेरे पास जैसे है वैसे अगर ले लेते हो बिना ब्रांच का, तो आपको कैसे उसको ग्रो करना है अपने ही घर पे, तो ये चीज़ मैं आपको दिखाऊंगा। अगर आप सिंगल पीस लेते हो या दो चार लेते हो तो आपके लिए कोई टेंशन नहीं है, क्योंकि आप उसमें ज़्यादा आपको ख़र्चा भी नहीं है, ठीक है। हल्का सा एक छोटा प्लेट लेना है या तो ग्लास ले लेना है और एक इंच जैसा, एक इंच मतलब आपको पानी में भिगाना है, एक इंच जैसा जो है पानी में डुबा हुआ रहना चाहिए। और आपका अगर ग्लास वगैरह थोड़ा बड़ा है और आपका जो है ये वुड छोटा पड़ गया, स्टम्प जो है छोटा पड़ गया, तो आप उसमें एक काम कर सकते हो कि उसका जो साइड से साइड से उसका रेत डाल दो, जिसको बालू रेत बोला जाता है, तो वो आप डाल दो, कौन सा भी चलेगा, ठीक है।
आपका कटिंग जो है ना हिल पाए।
घर वगैरह बनाने के लिए जो काम आता है वो रेत डालोगे तो बढ़िया रहेगा, ठीक है। तो ये पानी जो है धीरे धीरे उसका छोड़ता है इसके लिए। और बाकी अगर आप nursery के लिए ले रहे हो, रीसेल करने के लिए ले रहे हो, तो आप डायरेक्ट उसको जो है बेड में बिठा के डायरेक्ट आप लगा सकते हो। पानी मतलब उसको जो है पूरा रेत में एक इंच जैसा गा, मतलब गाड़ दो और उसमें आप दो एक दिन में पानी देते रहो, जैसे कि आपको देखने को मिले उसका ऊपर का हिस्सा, ठीक है। ऊपर का हिस्सा अगर सूखना सूखना चालू हो जाता है तब आपको पानी देना है, नहीं तो आप अगर पूरा सारा दिन ऐसा पानी लगा हुआ रहेगा तो पानी जो है उसमें सड़ जाएगा और मिट्टी और ये मतलब इन्फेक्शन हो जाएगा तो ये सड़ जाएगा। तो ये था आज का छोटा सा वीडियो। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye, thank you for watching.